भारत के grand master Vidit Gujrathi यहाँ पर नौवें राउंड में फीडे कैंडिडेट के एक बार फिर से हिकारु नाकामुरा के आमने सामने होंगे। पिछले बार हिकारु नाकामुरा को काले मोहरों से बेहद बेहतरीन अंदाज में पराजित किया था विदित ने। देखना होगा कि आज वो कैसे कमबैक कर पाते हैं, क्योंकि पिछला राउंड गुकेश से हारे हैं गुके विदित, और जीत के बाद अली रेजा के ऊपर उन्होंने वापसी की थी, बट यहाँ पर जो है आ, उन्हें हार का सामना करना पड़ा है विदित को। और यहाँ पर अब देखना होगा कि विदित जो है किस तरीके से अब वापसी करते हैं, क्योंकि गुकेश से उनको हार का सामना पिछले राउंड में करना पड़ा था और नाकामुरा ने पिछले राउंड में करुआना को पराजित किया है। तो अगर देखा जाए तो पिछला मैच नाकामुरा ने विश्व के नंबर दो खिलाड़ी को हराया है और विदित जो है हमवतन खिलाड़ी से हारे हैं। तो ऐसे में वापसी करना विदित के लिए और कठिन बन जाता है, बट ऐसे में ही खिलाड़ी का असली कैरेक्टर भी सामने आता है।
Good afternoon, everyone.
तो देखना होगा कि आज के मैच में क्या ओपनिंग होती है।
Welcome to uh, the FIDE Candidates 2024.
पिछले बार हमने देखा था राय लोपेज में सरप्राइज़ करते हुए नाकामुरा को पराजित किया था उन्होंने काले मोहरों से, और इस बार अब काले मोहरों से नाकामुरा खेलने उतर रहे हैं।
I'm Father Nine. Uh, please start your clocks and enjoy your round.
यहाँ पर मुकाबला शुरुआत होती हुई और पहली चाल यहाँ पर विदित की ही है। एक बार फिर से वही फोकस करते हुए अपनी जो उनकी नीति है, जो तरीका है, उसको कायम रखते हुए इस पूरे टूर्नामेंट में ई फोर खेल दिया है विदित ने। ई फोर खेल करके खेल की शुरुआत करी है यहाँ पर, और देखते हैं कि नाकामुरा क्या जवाब देंगे। नाकामुरा ने भी ई फाइव खेल दिया है। क्या दोनों के बीच फिर से राय लोपेज होगा या विदित शायद कुछ चेंज कर सकते हैं। हमने देखा है पिछले मुकाबलों में इटालियन का सहारा लिया है उन्होंने, इटालियन खेला है। इवन कल भी गुकेश के खिलाफ इटालियन ही खेला था उन्होंने। नाइट एफ थ्री यहाँ पर खेलते हुए विदित, नाइट सी सिक्स, और अब वो चाल जो डिसाइड करेगी राय लोपेज होगा या फिर यहाँ पर इटालियन होने वाला है। क्या लाइन होगी आ, वो हम आपको बताते हैं। ओके, यहाँ पर बिशप सी फोर खेल दिया है विदित ने, और देखते हैं नाकामुरा की यहाँ पर चाल है। नाकामुरा ने खेल दिया है नाइट एफ सिक्स, यहाँ पर डी थ्री खेलते हुए विदित, और अब अगली चाल है यहाँ पर नाकामुरा की। तो उन्होंने एक प्रकार से आप देखिए इटालियन ओपनिंग हुई है। अब देखते हैं कि नाकामुरा क्या लाइन चूज़ करते हैं। Bishop C five, H six खेला है, ये थोड़ा कम खेला जाता है यहाँ पर। यूजली बिशप सी फाइव आप निकालते हैं, तो एच सिक्स वेरिएशन यहाँ पर खेलते हुए नाकामुरा, और विदित ने यहाँ पर सी थ्री कर दिया है। तो जो अपना स्टैंडर्ड प्लान है सी थ्री डी फोर का, उसी को अप्लाई यहाँ पर करते हुए बोर्ड के ऊपर।
और अब Nakamura को जवाब देना है। Nakamura सॉलिड जाते हुए डी सिक्स खेलते हुए, जैसे बोलते हुए कि मुझे अभी फ़िलहाल कोई फ़र्क नहीं पड़ता है आपकी डी फोर के प्लान से। और यहाँ पर विदित ने कैसलिंग कर लिया है अपने राजा को सुरक्षित करते हुए विदित यहाँ पर। देखते हैं Nakamura की अगली चाल, यहाँ पे Nakamura क्या खेलते हैं। Nakamura ने जी फाइव खेला है, ये बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है जिस तरह से Nakamura ने ये वेरिएशन चूज़ किया है जी फाइव। समहाउ अब आप ये मान के रखिए कि जब भी अगर आपने कैसल किया शॉर्ट साइड में, विदित ने पहले नाइट बी डी टू खेल दिया है, अगर आपने कभी इस तरफ कासल किया तो ये आपके लिए एक मेजर वीकनेस रहेगा। बिशप जी सेवन खेलते हुए, और इंटेंशन तो वही है कि शॉर्ट कैसल करने का है, तो शायद रैपिड या ब्लिट्ज में तो ये लाइन इफेक्टिव हो सकती है, लेकिन क्लासिकल में कितना इफेक्टिव होगी ये डिपेंड करेगा कि आगे मैच कैसे चलता है। विदित ने चुपचाप बिशप को बी थ्री पे खींच दिया है यहाँ पर, और ये क्लियर कर दिया है कि बिशप को इसी डायगोनल में रखने वाले हैं। ए फाइव किया है Nakamura ने। तो देखिए Nakamura बोर्ड के दोनों हिस्सों से खेल रहे हैं यहाँ पर, और ओके यहाँ पर विदित ने ए फोर करते हुए सिक्योर कर दिया कि भाई बिशप तो हमारा यहाँ ही रहने वाला है और उसकी नज़र आपके राजा के ऊपर ही रहने वाली है। और यहाँ पर कैसलिंग करते हुए Nakamura, मैं यही बोलूँगा कि भले पोजीशन ठीक है, लेकिन हमेशा ये ध्यान रखना होगा कि आपने इस तरह से जो राजा को इसका स्लाइट कमज़ोर किया है तो क्या विदित कभी इसका फ़ायदा उठा पाते हैं। नाइट सी फोर, अभी देखिए विदित का इंटेंशन बड़ा क्लियर है, सी फोर के बिशप को पीछे खींचा, नाइट को ऊपर लेके गए, नाइट को ई थ्री से एफ फाइव वगैरह जाने के लिए जो है रास्ता बन रहा है। ओके, बिशप ई सिक्स यहाँ पर आता हुआ, रुक ई वन खेल दिया यहाँ पर विदित ने, और गेम में अपने हाथी को यहाँ पर गेम में लाते हुए एक प्रकार से ई फोर के पॉन को सपोर्ट करने का मतलब है कि डी फोर की तैयारी जो है वो पूरी तरीके से बोर्ड पर शुरू होने वाली है। ओके, रुक ई एट खेला है Nakamura ने यहाँ पे बोर्ड पे, और अपने ई फाइव के पॉन को स्ट्रेंथन भी किया है और एक प्रकार से ई फाइव पे प्रेशर रखा है। और अब देखना होगा कि विदित कंटिन्यू यहाँ से कैसे करते हैं। विदित ने पहले एच थ्री किया, ये भी इंटरेस्टिंग मूव है कि आप अपोनेंट को जी फोर जैसा कुछ ऐसा थ्रेट नहीं देना चाहते हैं। और Nakamura को, Nakamura क्वीन डी सेवन आते हुए इस डायगोनल पर फोर्स करते हुए, लेकिन इससे इतना इम्पैक्ट अभी पड़ेगा नहीं क्योंकि मेटिंग थ्रेट्स आएंगे नहीं यहाँ पे जब तक नाइट एच टू अवेलेबल है। ओके, विदित ने अपना आखिरी पीस जो अभी तक गेम में नहीं था, बिशप डी टू लेकर के गेम पर आए हैं उसको। और एक तरह से ऐसा लग रहा है कि जैसे विदित भी थोड़ा सा वेट कर रहे हैं कि Nakamura और किस तरह से प्रोसीड करेंगे रुक ए डी एट यहाँ पर करते हुए, क्योंकि भले ही आपने ये पॉन यहाँ पे चल दिया, आप इससे आगे प्रोग्रेस नहीं कर सकते, आपकी वीकनेस हो जाएगी। सेंटर से आप ओपन कर नहीं सकते, क्वीन साइड से आप ओपन कर नहीं सकते, तो आप कहाँ से खेलेंगे? आपको स्लो ही खेलना होगा, आप इंतजार ही कर सकते हैं ब्लैक से। यहाँ पर आक्रमण एकदम से हो जाए ऐसा, ऐसी संभावना दिखती नहीं है। बी सिक्स किया है यहाँ पे Nakamura ने, और वही देखिए दोनों तरफ से हल्का सा स्लाइटली वेटिंग चल रहा है कि पहले आप या पहले आप, और Nakamura को कभी ना कभी उसकी शुरुआत तो करनी ही पड़ेगी।
विदित बिशप ए टू खींचते हुए, देखिए एक बार फिर से वही गेम चल रहा है कि करिए आप करेंगे क्या, अब आपकी चालें लगभग ख़त्म हो रही हैं काले की, आपको कुछ ना कुछ तो एक्टिव करना पड़ेगा बोर्ड पे। Finally Nakamura knight H five पर हटते हुए, और क्या ये नई शुरुआत अब यहाँ पर विदित की भी होगी। Knight H five, knight F four आने की तैयारी, मतलब कुल मिलाकर के आपको कुछ खाने छोड़ने पड़ेंगे, जैसे डी फाइव का स्क्वायर, जी फोर का स्क्वायर। विदित नाइट ई थ्री आते हुए, और फिलहाल ये आप देख सकते हो कि बोर्ड के इन स्क्वायर्स पर अपनी नज़र जो है घोड़े के जरिए वो रख रहे हैं। नाइट ई थ्री यहाँ पर आ चुके हैं विदित, यहाँ पर bishop into A two exchange करते हुए रुक इंटू ए टू यहाँ पर विदित ने मार दिया है। नाइट ई सेवन जल्दी से क्वीन साइड पे एक और मोहरा लाने की तैयारी है यहाँ पर, और मुझे लगता है कि अब शायद समय आ गया है कि विदित जो है वो भी, क्योंकि पीसेस हट चुके हैं, डी फोर से अभी अभी कंट्रोल हटा है यहाँ से आप देख सकते हो, तो विदित भी शायद डी फोर के लिए जा सकते हैं अब इस पोजीशन में। बिल्कुल विदित डी फोर खेलते हुए यहाँ पर, और नाकामुरा की है अगली चाल। क्या नाकामुरा यहाँ पर एक्सचेंज करेंगे डी फोर पर या कोई और चाल खोज के निकालेंगे? नाकामुरा ने यहाँ पर सी इंटू डी फोर मार दिया है, ई इंटू डी फोर, और मोस्टली विदित जो है यहाँ पर देखते हैं सी इंटू डी फोर मारेंगे, यस सी इंटू डी फोर यहाँ पर आते हुए विदित, और देखते हैं अगली चाल यहाँ पर क्या होगी नाकामुरा की। सोचते हुए नाकामुरा, उन्होंने डी फाइव खेला है। इंटरेस्टिंग है डी फाइव, क्योंकि अगर वाइट ई फाइव इस पोजीशन पे खेल देगा तो फिर आपका क्वीन और ये जो रुक है इनका पोजीशन थोड़ा गड़बड़ नहीं साबित हो जाएगा। ई फाइव और ये फाइल आपका ब्लॉक हो गया अभी, तो इसका मतलब ये जो आपके दो मोहरे रखे हैं ये सही जगह नहीं रखे हैं, अब आप इनको इनको रिकरेक्ट करना पड़ेगा आपको। रुक सी एट सुधारते हुए उसको, लेकिन यहीं पर ही खेल बढ़ सकता है। और विदित के पास ना सिर्फ अभी स्पेस है बल्कि किंग साइड का जो वीकनेस है उसकी तरफ नज़र भी है यहाँ पर। ओके, विदित ने रुक ए थ्री खेला है यहाँ पर, और रुक को थर्ड रैंक से गेम में लाने की कोशिश है। सी फाइव कर दिया है नाकामुरा ने इस पोजीशन में। और जो मुझे एक इंपॉर्टेंट बात लग रही है कि ये जो घोड़े जी फोर के आसपास जा सकते हैं, यहाँ पर विदित ने फिलहाल सी फाइव मारा है, डी सी फाइव मारा है उन्होंने। देखते हैं रुक से मारेंगे या पॉन से मारेंगे। रुक इंटू सी फाइव यहाँ पे बोर्ड पर आता हुआ, और जैसे जैसे क्वीन साइड का पोजीशन सॉल्व होगा, अब देखिए एक तो ये आइसोलेटेड पॉन यहाँ पे सेंटर पे बन चुका है इनका। विदित ने पहले तो क्वीन डी वन खेल दिया है, फिलहाल ई फाइव का पॉन प्रोटेक्टेड है, जरूरत पड़ने पे रुक स्विच हो सकता है। बिशप जो है आप इस डायगोनल पर रख सकते हैं बढ़िया की पोजीशन पे यहाँ पर, और यहाँ पर नाइट एफ फोर आता हुआ, देखते हैं विदित की अगली चाल क्या होगी इस पोजीशन में। विदित ने बी फोर खेला है, ये भी एक अच्छी बात है कि आप अपने क्वीन साइड का जो स्ट्रक्चर उसको सॉल्व कर लें, क्योंकि किंग साइड की जब बात आएगी तो आपकी पोजीशन वहाँ पर बेहतर नज़र आएगी, आपका स्ट्रक्चर सॉलिड है और अपोनेंट की पॉन्स ओपन है वहाँ पे। रुक वापस जाते हुए क्या यहाँ पर ए बी फोर नहीं खेला जा सकता था? A B four, bishop B four, रुक वापस जाते, क्या ये ठीक नहीं होता? बट यहाँ पर तो ऐसा लग रहा है कि उन्होंने एक पॉन दे दिया है और बी ए फाइव यहाँ पर, ओके, यहाँ पर bishop C five, knight C six, क्या इस तरह से चालें यहाँ पर हो सकती हैं? और देखते हैं विदित क्या सोच रहे हैं यहाँ पर। यस, विदित ने बिशप इंटू ए फाइव यहाँ पे मार दिया है और यहाँ से विदित एक पॉन अप है। निश्चित तौर पर यहाँ पर एक प्रेशर जरूर है उनके ऊपर। ओके, नाइट सी सिक्स, अभी देखिए जो Nakamura का आइडिया था बेसिकली उन्होंने इस पर अटैक किया है, बिशप को आप पीछे ले सकते हैं, बट एनीवे आपका पॉन मरेगा, लेकिन डी फाइव भी तो मर रहा है। ओके, विदित ने बिशप सी थ्री यहाँ पर खेल दिया है और Nakamura की यहाँ पर चाल है। देखते हैं Nakamura क्या खेलते हैं। ई फाइव का पॉन रिकवर करते हुए नाइट ई फाइव, लेकिन क्या ये गलत चाल है? क्या यहाँ पर और कुछ कर सकते थे? क्योंकि इनका भी डी फाइव का पॉन यहाँ पे मर रहा है। क्या थोड़ा और इंतजार करना चाहिए था उनको यहाँ पर इस पोजीशन पे? क्योंकि विदित भी तो नाइट इंटू डी फाइव मार रहे हैं। खैर विदित ने पहले बिशप इंटू ई फाइव मारा है। देखते हैं Nakamura का यहाँ पे जवाब क्या आता है। क्या वो भी बिशप इंटू ई फाइव यहाँ पे मारेंगे? बिशप इंटू ई फाइव यहाँ पे मारते हुए, और अब मेरे ख्याल से नाइट डी फाइव की चाल आ रही है विदित की ओर से, क्योंकि आप एक्सचेंज करेंगे और उसके बाद ई फाइव का जो पीस है वो मरेगा यहाँ पर, तो यहाँ पर नाइट इंटू डी फाइव। और आप देखिए कि अब एक क्लियर पास्ट पॉन है विदित के पास, और क्लियर पास्ट पॉन के अलावा ये राजा भी तो कमज़ोर है, क्योंकि अगर ये बिशप जाएगा तो राजा और एक्सपोज हो जाएगा, डार्क स्क्वायर जो है वो कमज़ोर पड़ते हैं यहाँ पर। ओके, नाइट इंटू डी फाइव मारा है। क्या यहाँ पे क्वीन इंटू डी फाइव भी खेला जा सकता था? एक्सचेंज करके आप एंड गेम जा सकते हो, pawn down end game, rook end game में शायद चांसेस हो ड्रॉ के, बट फिलहाल यहाँ पर आ, इन्होंने मारा है नाइट इंटू डी फाइव। विदित ने खेल दिया है knight into E five, queen पर अटैक है और मुझे नहीं लग रहा है कि Nakamura के लिए अच्छी पोजीशन है, क्योंकि देखिए क्वीन पर अटैक है, नाइट पर अटैक है, नाइट जी फोर भी आ रहा है और ये आपके पास एक एक्स्ट्रा पॉन भी है। तो पोजीशन के हिसाब से अगर देखें तो Nakamura यहाँ पर घिर चुके हैं। ओके, यहाँ पर इन्होंने Nakamura ने क्वीन ई सिक्स खेला तो विदित ने रुक डी थ्री खेला। अभी एक और चाल है, आप इस घोड़े को हटाते हैं तो रुक डी सिक्स आ रहा है।
और ओ ओके, उन्होंने नाइट एफ फोर खेला है, मतलब रुक डी सिक्स यहाँ पर अलाउ किया गया है। ये तो मेरे ख्याल से संकट की घड़ी घड़ी, और वही जो ओपनिंग में आपने चाल चली थी रुक डी सिक्स, उसका नुकसान आपको होगा। आपका राजा जो कमज़ोर है और यहाँ पर एच सिक्स का पॉइंट टारगेट पे, और जैसे ही विदित अगली चाल चलेंगे मेरे ख्याल से क्वीन ये हटाते हैं, क्वीन ए टू। अब उनकी नज़र ए फोर के पॉन पर है, बट यहाँ तो Vidit queen in rook into H six मार देंगे। यहाँ पर रुक इंटू एच सिक्स विदित की तरफ से आता हुआ मेरे ख्याल से, और राजा की स्थिति, भाई राजा का तो बाजा बच जाएगा फिर यहाँ पर। वाह क्या बात है, विदित लगातार दूसरी बार क्या Nakamura को पराजित कर देंगे। Nakamura rook into H six यहाँ पर मार दिया है विदित ने, और Nakamura के राजा की स्थिति बेहद खराब यहाँ पर होती हुई। क्या खेलेंगे Nakamura इस पोजीशन पे? उन्होंने क्वीन बी टू खेला है, लेकिन क्या यहाँ पर वजीर की भी एंट्री होने की तैयारी? उन्होंने ई फाइव के इस घोड़े पे अपनी नज़र रखी है, लेकिन क्या ये वजीर अंदर की तरफ आ रहा है? और अगर ये अंदर आ रहा है तो फिर तो बहुत ख़राब स्थिति होने वाली है Nakamura की। क्वीन डी सेवन जाते हुए विदित, अभी आप देखिए आप रुक इंटू ई फाइव मार ही नहीं सकते because of queen into C eight हो जाएगा। सो, और ये क्वीन एफ फाइव पे आ रहा है, फिर जी फाइव मर रहा है, एफ सेवन पे फिलहाल यहाँ पे मेट लगी हुई है। क्या क्या यहाँ पर हो रहा है? Nakamura के देखने से ही समझ में आ रहा है कि उनकी स्थिति बेहद ख़राब हो चुकी है यहाँ पर, बेहद ख़राब उनकी स्थिति यहाँ पर हो चुकी है। Nakamura को समझ में आ चुका है कि गेम हाथ से जा चुका है और विदित गुजराती से उनको लगातार दूसरी बार मात मिलने की संभावना जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। यहाँ पर कैलकुलेशन में मिस्टेक हुई है, गलती हुई है और उसका फ़ायदा जिस भी बेहतरीन ढंग से उठा सकते थे विदित ने उठाया है। Nakamura बेहद परेशान यहाँ पर, बेहद परेशान Nakamura यहाँ पर। और ओके, क्वीन बी थ्री यहाँ पर खेल दिया है Nakamura ने, बट क्वीन एफ फाइव आ रहा है, इसके बाद गेम बचेगा ही नहीं। क्या खेलेंगे आप? क्वीन बी थ्री के बाद भी कुछ होने वाला नहीं है, क्वीन एफ फाइव आ ही रहा है और उसके बाद गेम ख़त्म समझ लीजिए। आप कैसे बचाएंगे उस पोजीशन को? और विदित की अगली चाल देखते हैं क्या खेलेंगे विदित। क्वीन एफ फाइव बहुत नेचुरल लग रहा है, क्योंकि फिर उसके बाद आप देखिए कि वजीर के पहली तो बात तो जी फाइव ही मर रहा है, उसके बाद फिर वजीर की एंट्री मेट लगी हुई है वहाँ पे। Queen F five, queen F five board पर आ चुका है Nakamura के पास। नाइट जी सिक्स वापस जाने के अलावा कोई रास्ता नहीं है और मेरे ख्याल से वहाँ पे विदित सेक्रीफाइस मार देंगे। आप नाइट जी सिक्स से नाइट जी सिक्स नहीं मार सकते क्योंकि आपका रुक हैंगिंग है, लेकिन आप रुक इंटू जी सिक्स मार सकते हैं वहाँ पर और उसके बाद गेम खत्म हो जाएगा। यस, नाइट जी सिक्स यहाँ पर जाते हुए Nakamura, बट मेरे ख्याल से समय आ गया है कि विदित यहाँ पर रुक इंटू जी सिक्स मारेंगे और पोजीशन को ब्लास्ट कर देंगे और उसके बाद आपके राजा के पास बचने के लिए ज़्यादा कुछ जो है बचेगा नहीं वहाँ पर।
ओके, यहाँ पर रुक इंटू जी सिक्स मार दिया है विदित ने और Nakamura यहाँ पर हार स्वीकार कर चुके हैं। तो यहाँ पर देख से बता दें आपको कि अगर ये पॉन इंटू जी सिक्स मारते, क्वीन इंटू जी सिक्स यहाँ पर आएगा। उसके बाद आप अगर किंग एफ एट वगैरह आप खेलते हैं यहाँ पर, तो नाइट डी सेवन से आप देखिए कि यहाँ पे चेकमेट हो जाएगी, तो आप वहाँ जा नहीं सकते। और आप अगर एच एट पे जाते हैं तो फिर आएगा यहाँ पर, आप देख सकते हो चाल, आप बता सकते हो यहाँ पे क्वीन एच सिक्स पहले खेलना होगा आपको, जल्दबाजी में नाइट एफ सेवन नहीं खेलना है, अदरवाइज़ आपका मतलब खेल और आगे बढ़ जाएगा और बहुत फाइट करनी पड़ेगी। तो king G eight and then queen into G five आप रिकवरी करेंगे, किंग वापस एच सेवन के आसपास जाएगा, देन क्वीन जी सिक्स, वापस king H eight, and then जब सही मोमेंट आए king H six king G eight, आपने पॉन ऑलरेडी रिकवर किया है, आप अपने रुक को गेम में ला सकते हैं। और अपोनेंट को एक्चुअली में क्वीन इंटू मारना पड़ेगा, इसके अलावा कोई उपाय नहीं है। सो, या रुक इंटू ई फाइव भी मारेंगे तो कोई बात नहीं यहाँ पर।